देखिए, अभी ये विषय चूंकि एक नया विषय उठा है, उनके खिलाफ जो एक्शन करना है तो पुलिस ने करना है, हमारा उसमें कोई कहना नहीं है, ना प्लस में ना ना माइनस में। जो इन्वेस्टिगेशन होगा, दोष होगा तो जरूर उनको सजा मिलेगी।
इन दिनों बिग बॉस ओटीटी टू विजेता व यूट्यूबर elvish यादव rave party में कथित तौर पर सांप का जहर उपलब्ध कराने के मामले में सुर्खियों में है। हाल ही में उन्हें राजस्थान के कोटा से हिरासत में लिया गया, लेकिन 20 मिनट के पूछताछ के बाद उन्हें छोड़ दिया गया। पुलिस ने रेव पार्टियों में सांप के जहर के कथित इस्तेमाल को लेकर केस दर्ज किया है। इस मामले में पाँच लोगों की गिरफ्तारी भी की गई है। इसके बाद से ही एल्विश अपनी सफाई देते हुए नजर आ रही हैं। इस मामले में राजनीतिक बयानबाजी भी हो रही है, क्योंकि एल्विश यादव के संबंध बीजेपी नेताओं से रहे हैं। वहीं एल्विश यादव ने जब बिग बॉस जीता था, उस वक्त हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने उनके फैन मीट में उनके साथ स्टेज शेयर किया था। उन्होंने एल्विश को बधाई भी दी थी। वहीं जब एल्विश मामले में खट्टर से सवाल हुए तो उन्होंने कहा, अगर वो दोषी हुए तो उनके खिलाफ जरूर कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा, उनके खिलाफ जो कार्रवाई है वह पुलिस करेगी, मैं कुछ नहीं कर सकता। वो अगर दोषी होंगे तो जरूर कार्रवाई होगी।
होगा किस तरीके से आप देखते हैं सर?
देखिए, अभी ये विषय चूंकि एक नया विषय उठा है, उनके खिलाफ जो एक्शन करना है तो पुलिस ने करना है, हमारा उसमें कोई कहना नहीं है, ना प्लस में ना ना माइनस में। जो इन्वेस्टिगेशन होगा, दोष होगा तो जरूर।